उन्नीस सौ बावन के अंदर जोधपुर के महाराजा हनुमंत सिंह जी ने एक सपना देखा था बस्तवा माताजी गांव के अंदर एक बांध बनाने का। और ये गांव आता है शेरगढ़ विधानसभा क्षेत्र के अंदर, जो जोधपुर ज़िले के अंदर ही है। जोधपुर से लगभग पैंसठ किलोमीटर ये दूर ये गांव है और महाराजा हनुमंत सिंह जी चाहते थे कि यहाँ के ऊपर, यहाँ जो बरसाती पानी आता है पहाड़ों के अंदर से, उसके ऊपर एक बांध बने ताकि यहाँ का जल स्तर बढ़े और ये पानी काम में लिया जा सके। लेकिन आज़ादी के इतने साल बाद इस बार ये इस साल इस काम का, इस बांध का जो है काम ये देखिए पूरा होने जा रहा है। तो मेरे साथ यहाँ के कुछ गांव के हैं जो यहाँ पूर्व सरपंच भी रहे हैं और वर्तमान सरपंच भी हैं।
प्रशासन प्रतिनिधि
आप पंचायत समिति प्रतिनिधि हैं। तो ये जो मतलब ये बांध बनाया, पहले तो बनाया किसने ये?
ये तो
किस, किसके प्रयासों से बना, मतलब किसने?
ये ये गजेंद्र सिंह शेखावत साहब की प्रयास से बना है।
गजेंद्र सिंह जी शेखावत का प्रयास है।
शेखावत साहब
कितने करोड़ का ये बजट?
ये करीब साढ़ा उन्नीस करोड़ रुपए खर्च हो गए इसमें।
साढ़े उन्नीस करोड़।
उन्नीस करोड़। और इसके अलावा और भी एनिकट बने हैं पच्चीस तीस इनके पीछे, जो पानी रोकने के लिए।
अच्छा अच्छा, इससे ये इसके अलावा तो साढ़े उन्नीस करोड़ तो यहाँ खर्च हो गए।
इसके अलावा इसके अलावा ये है इनकी इन डैम के है और वो एक्स्ट्रा है, अलग है।
अच्छा अच्छा, तो ये मेरे को तो ये बताओ कि भाई ये जो डैम बनने के बाद में गांव वालों को फ़ायदा क्या हुआ?
यहाँ से हम हमारे कम से कम पच्चीस तीस गांव के अंदर ये इसे पानी का ठहराव होगा और इससे जल स्तर बढ़ेगा। इससे ट्यूबवेलों में पानी हो जाएगा और आने वाले टाइम में माने हमारे यहाँ पानी का स्टोरेज होगा यहाँ।
तो वो पानी मतलब पीबा में काम आओगे या खेती में?
दोनों अभी सिंचाई में काम आएगा, फिर ज़रूरत पड़ेगी तो पीने में ही काम आएगा ये।
हाँ हाँ। तो यहाँ पर जो पीने का जो पानी है वो भूजल स्तर कैसा है, खारा है मीठा है?
मीठा पानी है, नहीं मीठा पानी है,
मीठा पानी है। तो ये और रिचार्ज होने के बाद ऊपर आ जाएगा।
ऊपर आ जाएगा पानी ये।
हाँ,
इससे हमारा जल स्तर बढ़ेगा और किसानों को फ़ायदा होगा इसे सिंचाई के अंदर।
तो ये गजेंद्र सिंह जी मतलब इस एरिया के अंदर घूमते रहते हैं, तो उनको ये ध्यान में था या आप लोगों ने उनको इसके बारे में बताया?
नहीं, इनको मैंने उन्नीस सौ बावन से चर्चा चल रही थी। जो भी विधायक आए उनसे हमने कहा है, सांसद से भी हमने कहा है कि भी हमारा ये डैम बनना चाहिए, लेकिन किसी ने गौर से गौर किया नहीं इस पर। अभी ये हमारे शेखावत साहब ने इसके पे पूरा प्रयास किया और प्रयास करके इन पे करोड़ रुपए खर्च किए।
वैसे आपके जो यहाँ पे विधायक रहे हैं बाबू सिंह जी राठौड़, तीन बार चौथी बार विधायक बने हैं, तो वो भी काफ़ी क्रियाशील हैं। शायद या तो ये हो सकता है कि उनके ये कार्य क्षेत्र में था नहीं, सांसद ही करवा सका हो केंद्र से।
नहीं नहीं, ये, ये बाबू सिंह जी ने भी मेहनत करी है, को, कोशिश करी, लेकिन सरकार थी नहीं। अभी तो कांग्रेस की सरकार थी, इसलिए वो प्रयास पूरे हुए नहीं हमारे।
तो आप भी गांव के पूर्व सरपंच रहे तो आप पहले तो अपना परिचय दीजिए।
गंगापुरी जी गोस्वामी।
गंगापुरी जी गोस्वामी। तो ये बांध बनने से गांव वाले कितने खुश हैं?
बहुत खुश है सर, बहुत खुश है। पानी बढ़ जाएगा, रिचार्ज बढ़ जाएगा, पानी का ट्यूबवेल में पानी बढ़ जाएगा, इसलिए हमारे नज़दीक में जितने भी गांव हैं उन सब में पानी की सुविधा हो जाएगी।
तो लोग तो कहते हैं भाई गजेंद्र सिंह जी ने काम नहीं किया, और यहाँ तो मैं देख रहा हूँ आप लोग तो कह रहे हैं कि बहुत बढ़िया काम किया हमारे लिए।
नहीं, बस्तुआ में तो बहुत काम किया साहब, बस्तुआ पूरे क्षेत्र में ही किया है।
नहीं, पूरे पूरे क्षेत्र के अंदर काम
काम है सर,
और, और सुजान नगर में अच्छा काम हुआ है, छोटे छोटे एनीकट बनाए बहुत ज़्यादा, करीब साठ के करीब बन गए यहाँ एनीकट।
घर घर पाइपलाइन है,
भाई जल शक्ति मंत्री है तो जल को रोकने का काम कर दिया कुल मिला के।
बिल्कुल।
तो आप लोग खुश हो पूरे?
बहुत खुश है सर।
कि भाई
साहब ये वो कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ बना नहीं है, तो ये तो आपके सामने है, इनका आप तैंतीस फुट हाइट है।
तैंतीस फीट हाइट है इस बांध की।
हाँ, ये तो आपके सामने ही है।
बिल्कुल, ये तो सामने दिख ही रहा है और काम चल ही रहा है इसका और फाइनल होने ही वाला है।
काम तो हुआ है और बाईस मीटर और बनेगा ऊपर।
अच्छा, अभी इसके ऊपर और
इसके ऊपर वो बोट है ना सामने, उस बोट तक बनेगा,
हाँ हाँ हाँ,
ग्यारह मीटर और और
ग्यारह मीटर और बनेगा।
ग्यारह मीटर और ये हाइट हो जाएगा।
अभी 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 सैंक्शन होगा अभी तो
हाँ ठीक है।
अच्छा, वो सैंक्शन होगा, अभी एक बार इतना ही है।
अभी हुआ
पहले क्या है, रेत का ही था पूरा, मिट्टी का, और मिट्टी यहाँ उपलब्ध नहीं हुई, नहीं होने के कारण ये बांध
अच्छा अच्छा अच्छा।
फिर आशीष होगा।
सीमेंट का हुआ। ठीक, वो पेमेंट इतना ही था।
तो ये देखिए, ये जो एक नैरेटिव सेट किया गया था कि गजेंद्र सिंह जी ने काम नहीं किया, हालांकि जो सरकारें थी उनके प्रतिकूल थी, उसके बावजूद उनका ये विजन कह सकते हैं कि ये जो पहाड़ी एरिया है, यहाँ पे एक ये बरसाती नदी आ रही है और इस नदी के ऊपर उन्होंने ये गोतावर बांध के नाम से साढ़े उन्नीस करोड़ रुपए खर्च करके यहाँ पर ये बांध बनाया है। और इसके अंदर हम बताएंगे कि कितना इसके अंदर जल आ जाएगा। मेरे ख्याल से वो एक किताब के अंदर उन्होंने बताया भी है कि कितने क्यूसेक पानी आएगा इसके अंदर।
हाँ, ये तो दो हज़ार हेक्टेयर बीघा ज़मीन है पीछे हमारी ये।
अच्छा, इसके पीछे दो हज़ार हेक्टेयर बीघा ज़मीन है, उसका पानी यहाँ आएगा।
दो हज़ार हेक्टेयर बीघा ज़मीन ज़मीन है ज़मीन वो पूरा पानी आ जाएगा।
बिल्कुल पचपन किलोमीटर का दायरा, दायरा है सर, ये
पचपन किलोमीटर के दायरे का पानी यहाँ पे आएगा।
दायरा है सर पूरा। हाँ पूरा पचपन
मतलब इसका जो कैचमेंट एरिया है इस पानी का, ये पचपन किलोमीटर का है और वो सारा पानी आकर के यहाँ पर आएगा।
पूरा
अच्छा, ये जब पहले बरसात में नदी आती थी तो कोई, जब ये एनीकट नहीं थे तो गांव का कोई नुकसान भी होता था?
हाँ ये नुकसान कब कभी ज़्यादा होता ही था।
पानी
कब बाढ़ आती थी, पुराने लोग कहते कई दफ़ा आते, फिर पुराना अंधविश्वास से वो ढोल बजाते, फिर वो वैसे क्या पानी उतर जाएगा, ऐसे होता था।
तो अब ढोल, अब ढोल गजेंद्र सिंह जी ने बंद करवा दिए हैं।
हाँ, ऐसी बात है, देखी कुछ लोगों ने
और पीछे पूरे छोटे छोटे एनीकट बंधे हुए हैं, वो सब भरने के बाद में यहाँ पानी आएगा।
अच्छा, यहाँ पानी आएगा, फिर ये भरेगा और आपका जल स्तर बढ़ जाएगा।
एकदम।
इससे इससे आगे भी कोई एनीकट बनाए?
इससे आगे नहीं है, इसके पीछे ही पीछे सर।
अच्छा, इसके पीछे ही पीछे और ये मोटा बांध बना दिया यहाँ पे।
आगे भी है, आगे भी है जिंजनिया जिंजनियाला वगैरह यहाँ है, ग्राम पंचायत जिंजनियाला के अंदर है बंदे और
आगे है थोड़े साइड में है।
अच्छा अच्छा,
एनिकट यहाँ बेलवा राणा जी के
गोपाल सर
गोपाल सर
पास में ग्राम
मतलब
जिनियाला बैलवा।
पंचायत।
कुल मिला के इन्होंने इस ढंग से इसको बनाया कि भाई जितने जो गांव आते हैं, ये नहीं कि भाई सबका, सबके हक का पानी एक गांव को दे दिया, मतलब अलग अलग गांव के गांव के हिसाब से जिनको जितने पानी की जरूरत है उतने एनिकेट बना दिए।
नहीं नहीं सब पच्चीस से तीस गांव इसके अंदर आएंगे।
तो ये देखिए, ये होती है योजना। ज़्यादातर क्या होता है कि हम एक बड़ा बांध बना देते हैं और आगे वाले जो गांव होते हैं उनके भाग्य का पानी भी या उनके जो हक का पानी होता है वो भी हम एक गांव के अंदर इकट्ठा कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर गजेंद्र सिंह जी की दूरदर्शिता ये देखिए कि उन्होंने 30-35 गाँवों के अंदर इस योजना से उनको जोड़ा है ताकि इनका जल स्तर बढ़ जाए और यहाँ के लोगों को स्वच्छ जो पेयजल है यानी भूजल मिले हुए और साथ ही कृषि के अंदर इस पानी का उपयोग हो सके। धन्यवाद।